नमस्कार and welcome to CivilsDaily Explainer. आज बात करेंगे Iran Nuclear Deal की। बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि फिर से डिस्कशन स्टार्ट हो रही है, जितने सैंक्शंस लगे थे उन पर फिर से बातचीत होने जा रही है। कुछ कंट्रीज मिलकर Vienna में Iran Nuclear Deal पर बातचीत करने वाली हैं और बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है, इसलिए हमारे लिए ये जानना ज़रूरी है कि Iran Nuclear Deal आखिर है क्या और क्यों इतने सैंक्शंस Iran के ऊपर US ने लगाए थे, बाकी कंट्रीज ने लगाए थे और क्या था पूरा मामला और क्यों उन सैंक्शंस को हटाने के बाद ट्रंप ने इस समझौते से वापस हटना उचित समझा। तो आप जानते हैं Prelims के लेवल पे JCPOA क्या है, आगे देखेंगे, और मेंस के लेवल से US सैंक्शन ऑन Iran, ये इंपॉर्टेंट हो जाता है इंटरनेशनल रिलेशन के हिसाब से भी। और वर्ल्ड के जितने टॉपिक्स होते हैं वो तो हमको पढ़ने ही पढ़ने हैं। आप यूट्यूब rituals, rituals के बारे में जानते हैं जो सिविल स्टडी पे हैं। रोज सुबह से लेकर शाम तक हम यहाँ पर अलग-अलग प्रोग्राम्स आपके लिए ला रहे हैं। शुरू, शुरुआत होती है ऑडियो विजुअल एक प्रोग्राम के साथ, मेरी आवाज़ में जाता है। आपने आज भी देखा होगा उस प्रोग्राम को, एमएसपी पर था, अगर नहीं देखा तो जाकर देख सकते हैं। उसके बाद डेली ओपेड्स आते हैं, सिद्धार्थ लेते हैं, उसके बाद आद्या लेती हैं करंट अफेयर्स, और उसके बाद फिर आपको ये सेशन मेरा एक्सप्लेनर देखने को मिलता है। और फिर आता है डेली एमसीक्यूज, बीच-बीच में आते रहते हैं छोटे-छोटे शॉर्ट्स भी जो देते हैं आपको अलग-अलग हिस्सों की जानकारी की और क्या चल, चल रहा है देश और दुनिया भर में, जो आपके एग्जाम के लिहाज से इंपॉर्टेंट हो सकता है। तो आइए आज के इस प्रोग्राम की शुरुआत करते हैं। तो पांच महीने के गैप के बाद Iran, रशिया, चाइना, यूरोपीय यूनियन वापस नेगोशिएशन कर रही हैं Vienna में to revive the 2015 nuclear agreement, जिसको हम कहते हैं joint comprehensive plan of action, JCPOA। तो JCPOA 2015 का एक एग्रीमेंट है जिसे हम Iran Nuclear Deal के नाम से भी जानते हैं। तो उसने क्या किया था, वो कट Iran पर, Iran न्यूक्लियर बॉम्ब्स के पाथ पे जो बढ़ रहा था उसको कट करने के लिए, यानी कि वहां पर उसे रोकने के लिए वो एग्रीमेंट एक किया गया था कि न्यूक्लियर एक्टिविटीज में Iran आगे ना बढ़े और उस पर लगाए गए सारे सैंक्शंस हम हटा लें। कौन से सैंक्शंस ऐसे थे और क्यों वो आगे बढ़ रहा था, इस पर हम आगे स्लाइड्स में बात करेंगे। सबसे पहले देख लेते हैं जिस JCPO की मैं बात कर रहा था, जो फॉर्मल नाम है Iran न्यूक्लियर अग्रीमेंट का, वो क्या है। तो आप जानते हैं लैंडमार्क अकॉर्ड है, बहुत बड़ी ऐतिहासिक एक तरीके का समझौता था जो Iran और विश्व की बहुत सारी आर्थिक और राजनीतिक महाशक्तियों के बीच में हुआ था, जिसमें यूनाइटेड स्टेट्स भी शामिल था 2015 में। इसके तहत Iran को अपने कुछ न्यूक्लियर प्रोग्राम्स को डिसमेंटल करना था और अपने जो एनरिच्ड यूरेनियम था, Iran जो अपना एनरिच्ड यूरेनियम को, को स्टोर कर रहा था उसको उसे कम करना था और अपने जितने भी यूरेनियम की जो एनरिचमेंट थी उनको केवल उतने तक ही रखना था जहां तक उसका यूज इलेक्ट्रिसिटी के प्रोडक्शन में हो सके या अन्य ज़रूरतों में किया जा सके। इतना ज़्यादा नहीं करना था कि उसका हिस्सा आप न्यूक्लियर बॉम्ब या फिर इस तरीके से बनाएं कि बाकी देश आपसे डरने लगे।
तो एनरिच्ड यूरेनियम के भंडार को अपने कम करना था, सबसे पहली बात ये थी। और उसके अगर वो ऐसा करता है और इंटरनेशनल इंस्पेक्शन उसको करने दिया जाता है, Iran करने देता है, तो इसके बदले में Iran पर लगाए गए सारे प्रतिबंध, सारे सैंक्शंस जो विश्व के बहुत सारे देशों ने लगाए थे, जिसमें US भी शामिल था, वो सब हटा लिए जाएंगे धीरे धीरे। तो इस तरीके से ये एक लैंडमार्क अग्रीमेंट हुआ था कि एक हाथ से दीजिए, एक हाथ से लीजिए। अगर आपको अपनी आर्थिक माली हालत देश की ठीक करनी है तो आपको ये चीज माननी होगी, आपको न्यूक्लियर बॉम्ब और न्यूक्लियर एक्टिविटीज अपनी जितनी भी हैं, एनरिच्ड यूरेनियम के स्टोरेज को आपको कम करना होगा। तो ये था पूरा का पूरा मामला कि देखिए, जब भी कोई देश में शांतिपूर्ण तरीके से कोई न्यूक्लियर प्रोग्राम चलता है तो किसी को आपत्ति नहीं होती है, लेकिन Iran भी इस तरीके से अपने शांतिपूर्ण तरीके से ही सारे अपने न्यूक्लियर प्रोग्राम्स चला रहा था। लेकिन बहुत सारे कंट्रीज होती हैं, आपकी नेबरिंग कंट्रीज होती हैं और वैश्विक स्तर पर बहुत सारी कंट्रीज होती हैं जिनको आपसे डर लगने लगता है। तब वो जो भय की स्थिति होती है, जो फियर होता है, वो आपको स्थिति में लेके आता है कि आप सैंक्शंस लगाते हैं, बोलते हैं आपने सीटीपीटी पर, सॉरी, आपने आ, आ, हस्ताक्षर किए हुए थे non nuclear non proliferation treaty पर, है ना, जिसमें आप, आप न्यूक्लियर वेपन्स का प्रसार नहीं कर सकते हैं, उसको फैला नहीं सकते हैं, उनको बना नहीं सकते हैं, न्यूक्लियर वेपन्स डेवलप नहीं कर सकते हैं। बावजूद उसके आप न्यूक्लियर नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी के बावजूद आप चोरी छिपे अपने यहाँ न्यूक्लियर एक्टिविटीज चला रहे थे या प्रोग्राम्स चला रहे थे। इसलिए बहुत सारे देशों को इससे भय हुआ और उन्होंने सैंक्शन लगाने की शुरुआत की। तो इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी भी यहाँ पर हो जाती है महत्वपूर्ण, क्योंकि यही आ, वो एजेंसी है जो Iran के उन तमाम जगहों का इंस्पेक्शन कर सकती है जहां पर Iran अपने न्यूक्लियर प्रोग्राम चलाता रहा है। तो इस समझौते के तहत Iran पर हथियार खरीदने पर पाँच साल और मिसाइल पर आठ साल तक का सैंक्शन लगाया गया था। तो joint comprehensive plan of action में साझा एक तरीके से एक एक लेन देन की गिव एंड टेक वाला रिलेशन यहाँ पर हुआ था। तो JCPOA का ये था बैकग्राउंड, और JCPOA इस वजह से आया था 2015 में पूरी तरह चर्चा में कि Iran बना रहा था, Iran चला रहा था अपना न्यूक्लियर प्रोग्राम चोरी छिपे। तो 1970 में जब उसने न्यूक्लियर नॉन नॉन एनपीटी पर साइन कर दिए थे, तो 1979 में एक पहलवी डायनेस्टी थी, वो जब खत्म हुई, उसके बाद ईरानियन लीडर्स ने सीक्रेटली उस तकनीक का इजाद करना और तकनीक बनानी शुरू कर दी जिसको हम न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी बोलते हैं।
है ना। तो US इंटेलिजेंस को इसकी जानकारी मिली और उसके बाद जैसे जैसे आगे बढ़ते गया और उधर से दूसरी तरफ Iran जो था न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी में अपने एक्सपर्टीज बढ़ा रहा था, जब जानकारी मिली तो सारे देश इकट्ठा हुए और ये सैटेलाइट के थ्रू ये तमाम चीज़ें पता लगी और उसके बाद से प्रतिबंध लगने चालू हुए। JCPOA से पहले P5+1 countries थी। P5+1 में, P5 में वो कंट्रीज हैं जो कि यूनाइटेड नेशंस के परमानेंट मेंबर्स हैं। आप जानते हैं उसका शॉर्ट फॉर्म फैब्रिक है, फ्रांस, ब्रिटेन, अमेरिका, रशिया और चाइना, है ना। आ, और वन में प्लस वन में है जर्मनी। तो P5+1 countries हैं, वो नेगोशिएट कर रही थी बरसों तक Iran के साथ, लेकिन नेगोशिएशन नहीं हो पा रहा था, ना ही Iran अपना यूरेनियम एनरिचमेंट को हॉल्ट करने पर राजी हो रहा था। पार्टिसिपेंट जैसा मैंने आपको बता दिया, security council, UN security council के साथ तमाम members, China, France, Russia, UK और US उसमें शामिल हैं और साथ में आएगा जर्मनी, तो कलेक्टिवली इसको बोलते हैं हम P5+1 countries. जनवरी 2016 में ये JCPOA जो है आया था, इफेक्ट में आया था और Iran के न्यूक्लियर एनरिचमेंट प्रोग्राम पे रिस्ट्रिक्शन वहां पर लग गया था। यूरोपीय यूनियन ने भी उसमें पार्टिसिपेट पार्टिसिपेट किया था। जब हम JCPOA की बात कर रहे हैं तो वहां पर EU भी साथ में आ जाएगा। और इसराइल ने इस एग्रीमेंट का विरोध किया था, उसको बहुत लीनियंट बताया था। लीनियंट क्यों बताया था मैं आपको बताता हूं, और इस बात को आगे जाके डोनाल्ड ट्रंप ने भी उठाया था। लीनियंट इसलिए बताया था, अगर आप ये स्लाइड आप देख पा रहे हो तो इसमें बहुत सारी चीजें ऐसी कही गई थी कि Iran धीरे धीरे अपनी एक्टिविटीज कम कर सकता है। जैसे 2025 तक आप एनरिचमेंट प्लांट को धीरे धीरे कम कर लीजिए, है ना। अब 2025 यानी कि आप Iran को 2015 से 2025 के बीच में 10 साल दे रहे हैं। अब 2030 तक आप बोल रहे हैं कि आप यूरेनियम एनरिच 3.367 के ऊपर नहीं कर पाएंगे, यानी लोअर देन वेपन ग्रेड। फिर आप कह रहे हैं कि production of specific centrifuge part of IAEA monitoring आपको 2035 तक करना है। फिर आपको सारा सबमिट करना है IAEA मॉनिटरिंग के सारे प्रोडक्शन आपको 2040 तक। तो इस तरीके से आप एक बहुत लंबा एक समय दे रहे हैं Iran को अपने पाथ टू बॉम्ब को ब्लॉक करने का, वो पूरा का पूरा ब्लॉक करने के लिए आप एक लंबा समय दे रहे हैं। तो डोनाल्ड ट्रंप ने भी कहा था कि ये बहुत ही बेवकूफ़ाना फैसला है और बहुत ही एक तरफा फैसला है कि आप एक ऐसे आ, उन्होंने तो बहुत हार्श शब्दों का इस्तेमाल किया था कि आप ऐसे देश को और ज़्यादा साल दे रहे हैं और दूसरी तरफ उससे सारे सैंक्शंस हटा रहे हैं, तो एक तरीके से वो पैसा भी उसके पास आएगा तमाम सैंक्शंस को लिफ्ट करने के बाद, और दूसरी तरफ से आपने उसको एक समय भी दे दिया, तो क्या वो उस पैसे का, क्या वो उस सैंक्शंस लिफ्ट होने का यूज उसको और बढ़ाने के लिए नहीं करेगा अपने न्यूक्लियर एक्टिविटीज को, और आप कितना रोक सकते हैं किसी को भी, है ना। तो ये तमाम चीजें इस वजह से बहुत सारे देशों ने इसका विरोध भी किया था। तो ये इसके प्रॉज एंड कॉन्स में आता है कि स्नैपबैक सैंक्शन मतलब आप, आपने बहुत 25 साल का यूरेनियम माइन मॉनिटरिंग के लिए 25 साल आप मॉनिटर कर सकते हैं, लेकिन 25 साल तक आप मॉनिटर कर सकते हैं तो आप 25 साल तक लो यूरेन लो एनरिच यूरेनियम के लिए उसको यूज भी कर सकते हैं। तो लेकिन वो होगा कि नहीं होगा उसी के लिए, इसके लिए आप कैसे पता करेंगे? तो Iran पर भरोसा करना US के लिए, स्पेशली डोनाल्ड ट्रंप ने ये सारी बातें कही थी, तो बहुत ही ज़्यादा आ, आ, मुश्किल था, इसलिए डोनाल्ड ट्रंप इस समझौते से वापस हुए। उन्होंने कहा 5 साल कन्वेंशनल वेपन के लिए आप उनको दे रहे हैं, 8 साल दे रहे हैं बैलिस्टिक मिसाइल के लिए, है ना। तो ये थी सारी चीजें कि क्यों बाकी देश इससे हट रहे थे और हम लोग कहाँ थे। मैं वो स्लाइड अब भूल चुका हूँ, एक सेकेंड, यस, बैकग्राउंड हो गया था, इरा, हाँ, इसराइल एक्सप्लिसिटली अपोज्ड हो गया था। मिडिल ईस्ट पावर्स ने कहा था कि सऊदी अरेबिया वगैरह को भी कंसल्ट करना चाहिए था, क्योंकि वो सबसे ज़्यादा इफेक्ट होंगे न्यूक्लियर आर्म्ड Iran से, जितने भी नेबरिंग कंट्रीज हैं, है ना। तो एक्सपेक्टेड आउटकम डील का क्या था कि आप न्यूक्लियर प्रोग्राम को कर्ब करेंगे, कम करेंगे और इंक्रीज करेंगे रीजनल इंगेजमेंट को। अब what did Iran do? Iran ने न्यूक्लियर रिस्ट्रिक्शंस अपने किए, वो अग्री तो हुआ not to produce either the highly enriched uranium और the plutonium that could be used in nuclear weapon, आप जानते हैं। और मॉनिटरिंग और वेरिफिकेशन के लिए भी किया कि IAEA जब मर्जी आकर हमारा इंस्पेक्शन कर सकता है, जो कि यूनाइटेड नेशन का एक न्यूक्लियर वॉचडॉग भी है, तो वो इस पर अग्री हो गया था। लेकिन बाकी अब उसके बाद what did the other signatories do? Sanction relief दिए, EU, United Nation, United States of America, इन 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 सबने अपने कमिटमेंट के हिसाब से अपने सारे न्यूक्लियर रिलेटेड सैंक्शंस जो Iran पर लगाए थे उनको लिफ्ट किया, और उसका असर Iran की इकोनॉमी पर देखा गया, क्योंकि प्रायर टू दिस समझौता, prior to this deal, Iran economy was suffering years and years through recession, currency depreciation and inflation, and because of uh, sanctions on its energy sector, काफी सारे बिजनेस और काफी सारे आर्थिक uh, समझौतों के से उसे हटना पड़ा था। और जब वो सैंक्शन लिफ्ट हुए, इन्फ्लेशन स्लो डाउन हुआ, एक्सचेंज रेट स्टेबलाइज हुआ, एक्सपोर्ट बढ़ा, ऑयल एक्सपोर्ट बढ़ा, एग्रीकल्चरल गुड्स बढ़े, लग्जरी आइटम्स बढ़े, बहुत सारी चीज़ें Iran के साथ बढ़ी। यहाँ तक कि जो उसके बंदरगाह थे, जो उसके पोर्ट्स थे, वो दूसरे देशों के लिए खुलते चले गए। After the JCPOA took effect, Iran began exporting more than 2.1 million barrels per day. 2.1 million barrels, आप समझ रहे हैं? अब इशू क्या हुआ था डील के साथ? अब the deal has been jeopardized since the President Donald Trump withdrew the US from it in 2018.
इसके रिटेलिएशन में US के Iran ने अपनी न्यूक्लियर एक्टिविटीज को रिज्यूम कर दिया कि आप पीछे हटेंगे तो हम आप, आप पीछे हट रहे हैं, वापस सैंक्शंस लगा रहे हैं, तो क्यों ना हम फिर से न्यूक्लियर एक्टिविटीज स्टार्ट कर दें। तो जब डोनाल्ड ट्रंप ने यह फैसला किया तो Iran ने भी जवाबी फैसला किया और सैंक्शंस रिमूवल हुए जितने थे। अब अब Iran का सैंक्शन जो रिमूवल हुए थे वापस धीरे धीरे लगने स्टार्ट हुए। डोनाल्ड ट्रंप ने ऐसा स्टार्ट किया। लेकिन अब प्रेसिडेंट जो बाइडन आए हैं, उन्होंने कहा कि हम वापस डील में आएंगे और Iran को वापस सैंक्शंस हटाएंगे और वापस Iran को कहेंगे कि अपनी न्यूक्लियर एक्टिविटीज वो बंद करे। तो इस तरीके से अब ये चल रहा है, लेकिन Iran और US दोनों ही एक दूसरे पर भरोसा करने से बच रहे हैं, दोनों ही भरोसा नहीं करना चाहते हैं, इसलिए Vienna में अब फिर से बैठक हो रही है और उसमें ये तय होगा कि आगे होने क्या वाला है। तो Vienna चुना गया है एक शहर, याद रखिएगा कहाँ पर है Vienna, कहाँ पर है आप ये मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और JCPOA या P5+1, P5+1 में कौन-कौन सी कंट्रीज शामिल हैं ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं, और Vienna कहाँ पर है ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं। इस तरह के और भी प्रोग्राम्स आप देखने सुनने के लिए हमारा CD का या यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करना और नोटिफिकेशन बेल को ऑन रखना न भूलें। जल्दी हाजिर होंगे एक और नए प्रोग्राम के साथ। अपना बहुत ख्याल रखिए और मुझे जवाब देना यहाँ मत भूलिएगा। बहुत शुक्रिया।